बॉलिवुड की हर फिल्म के सक्सिस की अपनी एक अलग कहानी है और फिल्मों से जुड़ने वाले अक्टर्स के भी कई दिल्चस्प किस्से हैं जहां कई अक्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने कई ऐसी फिल्मों में काम करने से मना कर दिया जो बाद में सुपर हिट साबित हुई और कई स्टार्स के स्टार्डम के कारण कुछ फिल्म में उनके हाथ से निकल गई ऐसी ही एक अभिनेतरी का नाम श्री देवी है बॉलिवुड की दिवंगत अभिनेतरी श्री देवी को किंखान शारुक खान की फिल्म बाजी गर में डबल रोल में कास्ट करने का निर्नाय लिया गया था लेकिन बात नहीं बन सकी फिल्म बाजी गर में शिर्पाशेटी और क के तौर पर श्रीदेवी को लेने के लिए काफी उत्सा ही थे लेकिन फिर बात में उन्हें एहसास हुआ कि श्रीदेवी शारुख खान के किरदार प्रभारी पर सकती है और हो सकता है दर्शक शारुख से कनेक्ट ना कर पाए और इसी बात को ध्यान में रखते वे उन लोगो इसको कास्ट की थी फिल्म में शिल्पाशेटी और काजोल को लीड रोल के लिए चुना गया था और इन दोनों एक्ट्रिस के साथ बिशारुख की केमिस्ट्री लोगों को काफी पसंद आई थी